इस वीडियो में आज हम Windows 10 को मैनेज करना सीखेंगे और इसका इस्तेमाल देखेंगे कि इसे हम कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो Windows 10 की मैनेजमेंट में जो सबसे पहली चीज़ आती है वो ये है कि आपको पता होना चाहिए कि स्टार्ट मेन्यू क्या होता है। आपको बिल्कुल कॉर्नर पे यहाँ पे लेफ़्ट पे एक निशान नज़र आ रहा है विंडोज़ का, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ये Windows 10 का स्टार्ट मेन्यू है। इस Windows 10 के स्टार्ट मेन्यू से ये हुआ है कि इसके अंदर विंडोज़ 7 वाली जो सिमिलैरिटी है वो भी आ रही है और यूज़र के लिए स्टार्ट मेन्यू को एक्सेस करना आसान हो गया है। उसके मुकाबले में इससे जो पुरानी विंडोज़ थी, जो इससे प्रीवियस वर्जन था विंडोज़ 8, वहाँ पे स्टार्ट मेन्यू फाइंड करना काफ़ी मुश्किल था। तो इस वजह से Windows 10 की यूजेबिलिटी यहाँ पे काफ़ी अच्छी हो जाती है कि यहाँ पे आपको बिल्कुल लेफ़्ट कॉर्नर पे ट्रेडिशनल विंडोज़ का जो स्टार्ट मेन्यू है वो आपको यहाँ मिल जाता है। अब इसके अंदर जो एप्लीकेशंस हैं वो तमाम अल्फ़ाबेटिकली आपको यहाँ पे नज़र आएंगी, यानी कि जो एप्लीकेशंस ए से स्टार्ट हो रही हैं वो यहाँ पे लिखी हुई आएंगी, बी से स्टार्ट हो रही हैं वो यहाँ पे आएंगी, सी डी ई। इससे ये होता है कि आपको कोई भी एप्लीकेशन आपने एक्सेस करनी है तो आपको ईजिली अल्फ़ाबेटिकली आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। जैसे अगर मैंने गूगल क्रोम ओपन करना है तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा जी पे और यहाँ पे गूगल क्रोम आ जाएगा। और बिल्कुल उसके साथ ही यहाँ पे आपको विंडोज़ टाइल्स नज़र आ रही हैं। विंडोज़ टाइल्स से ये होता है कि हमें एप्लीकेशन ज़्यादा नुमाया तौर पे नज़र आती हैं। यहाँ पे हम टाइल्स को मैनेज भी कर सकते हैं, उनकी पोजीशन भी चेंज कर सकते हैं और ये काम यहाँ पे ये जो हो रहा है टाइल्स का, इससे एक टच स्क्रीन वाली लुक भी आती है। और टाइल्स का फ़ायदा ये होता है कि अगर आप Windows 10 को किसी भी टच स्क्रीन डिवाइस में इस्तेमाल कर रहे हैं तो वहाँ पे आप इन टाइल्स के ज़रिए टच के ज़रिए एप्लीकेशंस को ओपन कर सकते हैं। तो ये तो था इसका स्टार्ट मेन्यू का इंट्रोडक्शन। और बिल्कुल इसके साइड पे यहाँ पे आपको सर्च का ऑप्शन नज़र आ रहा है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो कोई भी एप्लीकेशन आपने सर्च करनी हो तो आप यहाँ पे सर्च कर लेंगे और वो एप्लीकेशन जो कि ज़्यादा इस्तेमाल होती हैं आपके, वो बिल्कुल टॉप पे यहाँ पे लिखी हुई आ जाएंगी। तो ये तो था इसका स्टार्ट मेन्यू। अब हम चलते हैं इसकी स्क्रीन पर्सनलाइजेशन की तरफ। जैसे ही आप इसके डेस्कटॉप पे, ये इसका डेस्कटॉप है, यहाँ पे आप राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन नज़र आ रहा है पर्सनलाइज का। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सेटिंग्स ओपन हो जाएंगे जिससे आप अपने डेस्कटॉप को सेट कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़ ये कि आप बैकग्राउंड इमेज क्या रखना चाहते हैं, यहाँ से आप चाहें तो इसकी पिक्चर चेंज करना चाहें, देखें यहाँ से ये डेस्कटॉप चेंज हो गया। और इसी तरह आप यहाँ पे कोई सॉलिड कलर ऐड करना चाहें बैकग्राउंड में तो आप कोई सॉलिड कलर भी ऐड कर सकते हैं।
और उसके साथ साथ यहाँ पे आप विंडोज़ के कलर्स जो हैं उनको आप चेंज कर सकते हैं कि कलर्स, अ, लाइट होने चाहिए, डार्क होने चाहिए। यहाँ पे डिफरेंट थीम्स आपको नज़र आ रही हैं जो कि आप अपनी विंडोज़ में अप्लाई कर सकते हैं। जैसे अगर मैं Windows 10 की थीम यहाँ पे अप्लाई कर दूँ तो हमारी यहाँ पे Windows 10 की थीम अप्लाई हो जाएगी, जिसमें तमाम मेन्यूज़ आइकन्स एक ख़ास कलर में शो होंगे। अब उसके बाद आपने यहाँ पे पर्सनलाइजेशन का जो ऑप्शन था ये आपने सीख लिया है। अ, अब इसका हम और भी देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे फ़ॉन्ट्स की सेटिंग है, आप यहाँ पे अपने टेक्स्ट टाइप करते हुए किस तरह के फ़ॉन्ट रखना चाहते हैं, आ, या आपके स्टार्ट मेन्यू की सेटिंग्स हैं कि यहाँ पे टाइल्स शो होनी चाहिए या नहीं, ऐप लिस्ट शो होनी चाहिए या नहीं। यहाँ पे टास्क बार की सेटिंग्स हैं। ये जो आपको यहाँ पे ये बार नज़र आ रहा है ये सारा टास्क बार है जहाँ पे आपको मल्टीपल एप्लीकेशंस नज़र आ रही हैं। तो ये इसकी पर्सनलाइजेशन सेटिंग्स हैं जो कि आप Windows 10 में कर सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं कि अगर आपने कोई भी क-, फाइल कट, कॉपी या पेस्ट करनी हो तो आप किस तरह से करेंगे। उसका भी सिंपल वही तरीका है जो कि आप Windows 7 में सीख चुके हैं कि कोई भी फाइल है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक फ़ाइल है, आ, इसको अगर मैं यहाँ से कॉपी करना चाहता हूँ तो इसको आप यहाँ से कॉपी करेंगे और किसी और ड्राइव में मैं इसको पेस्ट करना चाहता हूँ तो यहाँ पे आके ये पेस्ट हो जाएगी। और इसी तरह अगर इसी फाइल को आप कोई और फाइल है, फॉर एग्जांपल यहाँ से मैं इसको कट करना चाहता हूँ, कट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से मैं इसको डी ड्राइव में पेस्ट करूँगा तो अब ये यहाँ पे पेस्ट हो गई, लेकिन जहाँ से मैंने इसको कट किया था वहाँ से ये कम्प्लीटली कट हो गई। तो कट कॉपी पेस्ट का वही तरीका है इसमें। और उसमें अगर आपने कोई न्यू फाइल या न्यू फोल्डर बनाना हो Windows 10 में तो इसका भी वही पुराना तरीका है। या आप राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको न्यू का ऑप्शन नज़र आ रहा है। यहाँ पे आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। आप न्यू फोल्डर बना सकते हैं, न्यू शॉर्टकट बना सकते हैं, न्यू टेक्स्ट फाइल बना सकते हैं, न्यू एक्सेल डॉक्यूमेंट बनाना चाहे वो बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं फोल्डर पे क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पे हमारे पास एक न्यू फोल्डर आ जाएगा और इसका नाम आप चेंज करना चाहें तो आप इसके ऊपर लेफ्ट क्लिक करेंगे तो इसका नाम के लिए आपके पास ऑप्शन आ जाएगा और आप इसमें कोई भी नाम एक्स वाई जेड रख सकते हैं। तो इसकी वर्किंग, अ, ट्रेडिशनल विंडोज़ की तरह ही सेम है, लेकिन इसके अंदर कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स हैं, जैसे कि इसके अंदर आता है Microsoft Edge. Microsoft Edge Microsoft ने Windows 10 में लॉन्च किया है। इससे पहले, अ, माइक्रोसॉफ्ट का जो अपना, अ, ब्राउज़र था वो दरअसल इंटरनेट एक्सप्लोरर था, जो काफ़ी स्लो था और उसमें काफ़ी ज़्यादा इश्यूज थे। अब इन्होंने माइक्रोसॉफ्ट एज लॉन्च किया है, जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे, अ, काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। जैसे आप स्क्रीन को ओपन करते हैं तो यहाँ पे ऑलरेडी एक न्यू स्क्रीन खुल जाती है और यहाँ पे डिफरेंट न्यूज़ शो हो रही हैं। और आप किसी भी वेबसाइट को एक्सेस करना चाहें तो आप इसे यूआरएल में कर सकते हैं, कोई भी चीज़ सर्च करना चाहें तो आप सर्च बार में कर सकते हैं।
उसके बाद हम बात करते हैं कि इस विंडोज़ का एक अच्छा ऑप्शन ये है कि इसके अंदर विंडोज़ स्टोर मौजूद है। जैसे आप स्टार पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे विंडोज़ स्टोर है। आप कोई भी चीज़ सर्च करना चाहें तो आप माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ स्टोर में सर्च कर, कर सकते हैं। यहाँ पे वो तमाम एप्लीकेशंस मौजूद हैं जो कि विंडोज़ एप्लीकेशंस कहलाती हैं। आप इनको माइक्रोसॉफ्ट के लॉगिन के ज़रिए इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको क्या करना पड़ेगा, पहले लॉगिन करना पड़ेगा और फिर आप इन एप्लीकेशंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। डिफरेंट किस्म की एप्लीकेशंस हैं, इसमें गेमिंग के हवाले से हैं, एंटरटेनमेंट के हवाले से हैं, प्रोडक्टिविटी के हवाले से हैं। तो ये इसका एक अच्छा फीचर है जो कि इसको बाकी इसके प्रीवियस वर्जन्स थे उनसे ये इनको डिफरेंट बनाता है। आ, इसके अंदर एक और हम देख लेते हैं कि अगर आपने कोई फ़ाइल डिलीट कर दी है, for example X Y Z के नाम से, इसको अगर मैं डिलीट कर देता हूँ तो ये डिलीट होकर रिसाइकल बिन में चली जाएगी। और अगर आप इसको रिस्टोर करना चाहें तो आप यहाँ से आप इस पर राइट क्लिक करके इसको रिस्टोर करेंगे तो ये वापस अपनी जगह पे आ जाएगी। तो इस तरह से हम किसी भी फाइल को रिस्टोर कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हमने सीखा कि Windows 10 जो है उसका बेसिक इंटरफेस क्या है, उसके अंदर मेन्यूज़, आइकन्स किस तरह से दिए हुए हैं, स्टार्ट मेन्यू इसका कैसा है, उसके अंदर कौन-कौन से एक्स्ट्रा फीचर हैं।